I also think that the uh, some credit should go, also go to people who uh, were making stupid statements against the film.
Warrant आपको पता है वारंट सील हो चुका है लिखा हुआ वारंट तब
वेलकम दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे सोशल मीडिया की वायरल खबरें। खबरें जुड़ी हुई हैं पठान के हवाले से, बीबीसी के हवाले से, कानपुर के हवाले से, गोदी मीडिया में क्या चल रहा है, सारी अपडेट इस वीडियो में शेयर करेंगे। सबसे पहले पठान के हवाले से क्या चल रहा है आपकी स्क्रीन पर। पठान का आज बीसवां दिन है, जी हाँ, रिलीज हुए हुए बीस दिन हो चुके हैं और पिक्चर एक हज़ार करोड़ टच करने वाली है। अपने आप में एक बड़ा लक्ष्य जो कि टच करती दिख रही है, एक बड़ा आंकड़ा टच करती हुई दिख रही है। तो वहीं दूसरी तरफ शाहरुख खान जो हैं एक वीडियो को रीट्वीट करते हैं जिसके अंदर विराट कोहली यानी इंडिया की टीम जो है वो कहीं ना कहीं पठान गाने पर मूव करती दिखाई दे रही है। ऐसे वीडियो में देखा जा सकता है कि विराट कोहली और उनकी टीम मूव्स कर रहे हैं, लेकिन गाना अलग से लगाया गया है। कहा यह जा रहा है कि कुछ पठान के मूव्स देख लीजिए जिसको शाहरुख खान रीट्वीट करके शेयर करके कहते हैं कि ये तो मुझसे भी अच्छा कर रहे हैं, लगता है विराट और जडेजा से सीखना पड़ेगा। तो अभी भी पठान का जलवा जारी है और इस हद तक जारी है कि जो लोग बाइकॉट कर रहे थे, जो लोग आलोचना कर रहे थे, जो लोग कहीं ना कहीं सवाल खड़े कर रहे थे शाहरुख खान और पठान पर, आज वो भी कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रहे हैं और जो लोग बाइकॉट कर रहे हैं या कर रहे थे उनको तंज कसा जा रहा है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ विवेक रंजन अग्निहोत्री का एक क्लिप वायरल हो रहा है जिसके अंदर वो कुछ ये कह देते हैं,
I also think that the uh, some credit should go, also go to people who uh, were making stupid statements against the film.
मतलब विवेक रंजन अग्निहोत्री के मुताबिक उनको भी क्रेडिट मिल जाना चाहिए जो बेवकूफ़ वाले कमेंट कर रहे थे पिक्चर के हवाले से। तो लोगों ने उनके साथ ये क्लिप शेयर कर दी क्योंकि कहीं ना कहीं इनकी भी एक हद तक की हिस्सेदारी थी। कुछ इस तरीके के बेतुके वीडियोस ये भी शेयर करते दिखाई दे रहे थे। दूसरी अपडेट मैं शेयर कर दूं जो कि जुड़ी हुई है बीबीसी के हवाले से। अब इंटरनेशनल लेवल पर क्या छप रहा है और नेशनल लेवल पर क्या छप रहा है ये आपको जानना बेहद ज़रूरी है। नेशनल लेवल पर यह छप रहा है कि बीबीसी के दफ्तर में आईटी की सर्वे, ये आपकी स्क्रीन पर, ये हिंदुस्तान टाइम्स और इंडियन एक्सप्रेस में यही छपा है। लेकिन इंग्लिश अखबारों में यानी इंटरनेशनल अखबारों में क्या छप रहा है आपकी स्क्रीन पर, यह कहा जा रहा है कि इंडियन अथॉरिटीज ने जो है वो बीबीसी के दफ्तर पर रेड करी है और ये रेड मोदी की डॉक्यूमेंट्री के बाद हुई है। जी हाँ, ये आपकी स्क्रीन पर the guardian और सीएनएन बिजनेस दोनों ने कुछ इस तरीके की अपडेट छापी है। अब ये वीडियो क्लिप भी वायरल हो गई है, बताई ये जा रही है, आप सोर्स तो बिल्कुल भी नहीं पता कि वाकई अभी का है कब का है, लेकिन सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है। वरिष्ठ पत्रकार इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं। यहाँ पत्रकार रणविजय शेयर करके कहते हैं कि बीबीसी के दफ्तर में जब आईटी के लोग पहुंचे और क्या सलूक कर रहे थे, एक झलक जरूर देखें।
Income tax department चलो आप लोग फ़ोन रखो इधर।
अरे आराम से तो बात करो भैया।
फ़ोन गेट खुलवा रहे हो आप कैसे दस मिनट से? गेट क्यों खुलवा रहे हो आप लोग?
ऐसे बिना वारंट के गेट खोलेंगे?
वारंट आपको पता है वारंट सील हो चुका है दिखा हुआ वारंट तब एंटर किया हम लोग। It's okay.
इस वीडियो को रिट्वीट करते हुए पत्रकार विनोद कापड़ी कहते हैं, एरोगेंस देखिए इनकी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ऐसे बोल रहे हैं जैसे इसके बाद सीधे फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा। पत्रकार स्वाति लिखती हैं कि IT officials के तरीके देखिए किस तरीके के हो गए हैं और ये अपने आप को पब्लिक सर्वेंट कहते हैं और किस तरीके के लोगों को सर्विस में लाया जा रहा है। यानी आलोचना शुरू हो जाती है इस वीडियो पर जो बताई जा रही है कि ये बीबीसी के दफ्तर में IT की रेड पड़ी थी और ये अफसर उनके साथ बर्ताव कर रहा था। साथ ही साथ अपडेट शेयर कर दे आपके साथ जुड़ी हुई है गोदी मीडिया के हवाले से। जी हाँ, गोदी मीडिया में अभी जो चर्चा का विषय बना हुआ था वो ये था कि राहुल गांधी के परदादा यानी फिरोज गांधी के पिता का नाम सरनेम जो है वो गैंडी था, गांधी नहीं। अब इतनी क्लेरिफिकेशन की क्या जरूरत आन पड़ी जिस पर इतनी बड़ी बड़ी जो है एक्सप्लेनेशन चल रही थी, जहां लगातार सुधीर चौधरी और सुशांत सिंह इस पर चर्चा करते दिख रहे थे, जिस पर पत्रकार ने रिएक्शन दिए। विपुल कुमार लिखते हैं, तुम गोडसे पूजने वाले के प्रवक्ता हो, जाहिर सी बात है तुम्हारा मकसद गांधी को बड़ा बताना नहीं बल्कि फिरोज के धर्म को छोटा बताना है। साथ ही साथ एक यूजर ने रिएक्शन दिया कि देश संविधान से चलता है, सरनेम से नहीं। तो इतनी बड़ी इन्वेस्टिगेशन का और इतने बड़े शो का कोई मतलब ही नहीं बनता जब बात संविधान की हो रही हो और सरनेम कुछ भी हो, किसी का भी कुछ भी सरनेम हो सकता है, लेकिन बात तो संविधान के बलबूते पर होनी चाहिए। लगातार सोशल मीडिया पर गोदी मीडिया की इस रिपोर्टिंग पर भी सवाल खड़े होने लगते हैं। साथ ही साथ शेयर करते हैं आपके साथ कि कानपुर के हवाले से जो अपडेट आई अपने आप में दिल दहलाने वाली है। आपकी स्क्रीन पर बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात में बुलडोजर चलने की कार्रवाई के दौरान मां बेटी की मौत का मामला तूल पकड़ रहा है। एक झोपड़ी को गिराने के लिए प्रशासन बुलडोजर लेकर पहुंचा, लेकिन उसमें मौजूद मां बेटी की परवाह तक नहीं करी, झोपड़ी को बुलडोजर से गिराया गया।
फिर उसी वक्त झोपड़ी में आग लग गई और।
मां बेटी की मौत हो गई। जो ये अपडेट आई अपने आप में चौंकाने वाली है और किस तरीके से सोशल मीडिया पर इसको देखा जा रहा है, कौन क्या कुछ लिख रहा है आपकी स्क्रीन पर। ये पत्रकार की तरफ से कहा जाने लगा कि यूपी सरकार की बुलडोजर नीति के बहाने गरीबों पर अत्याचार कर रहे हैं अधिकारी। जी हाँ, अधिकारी। साथ ही साथ मैं बताना चाहूंगा आपकी स्क्रीन पर हिमांशु मिश्रा हैं, वो लिखते हैं कि थू है तुम्हारी अफसरी पर, थू है तुम्हारी नेतागिरी पर, थू है तुम्हारी घटिया सिस्टम पर, जिसने तीन बेबस ब्राह्मणों को जिंदा जलने के लिए मजबूर कर दिया। आपकी स्क्रीन पर कपिल मिश्रा लिखते हैं कि कानपुर में जो हुआ वो हत्याकांड से कम नहीं है, जिम्मेदार अफसरों के साथ वही सुलूक होना चाहिए जो हत्या के आरोपियों के साथ किया जाता है। अब ये सारे रिएक्शन मैंने इसलिए शेयर किए क्योंकि कहीं ना कहीं इन सारे रिएक्शन को लेकर सोशल मीडिया पर चर्चा चल रही है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि जब ये मामला अभी आया तब किस तरीके से लोगों के रिएक्शंस आ रहे हैं, लेकिन ऐसे ही कई बार ऐसा हुआ जहां ये मजाक भी उड़ाते दिख रहे थे। आपकी स्क्रीन पर जो ट्वीट मैंने शेयर किया था हिमांशु का, ये हिमांशु का पुराना ट्वीट है कि जब जहांगीरपुरी में डिमोलिशन का काम चल रहा था तो किस तरीके से हिमांशु मजाक उड़ा रहे थे और बुलडोजर कार्रवाई पर कहीं ना कहीं लोगों को मजाकिया लहजे में ट्वीट करके बता रहे थे। आपकी स्क्रीन पर ये वही गोदी मीडिया के पत्रकार हैं जो अभी नाराज हैं, लेकिन जब इससे पहले यही कुछ हो रहा था तो इसका पूरा का पूरा श्रेय जो है वो बाबा को दिया जा रहा था और अभी कानपुर में जो हुआ है वो अब ऑफिशियल को ब्लेम किया जा रहा है। कपिल मिश्रा ने जो ट्वीट किया है, कपिल मिश्रा के पुराने ट्वीट का इस्तेमाल किया जा रहा है जहां उन्होंने बुलडोजर कार्रवाई पर यह ट्वीट किया था और लिखा था कि ये बुलडोजर न्याय है, ये बुलडोजर का कानून है, ये बुलडोजर आतंक और अपराध को अंत करने का है, यानी लगातार बुलडोजर वाली कार्रवाई कार्रवाई पर समर्थन मिल रहा था और अभी उसी तरीके की जब कार्रवाई हुई है तो किस तरीके से कहा जा रहा है। पत्रकार लिखते हैं कि जब वही बुलडोजर कार्रवाई मुसलमान के खिलाफ होती है तो ये ट्वीट आता है और ब्राह्मण के खिलाफ होती है तो इस तरीके का ट्वीट आता है। साथ ही साथ अमन चोपड़ा को भी घेरा जा रहा है। बताया जा रहा है कि बुलडोजर कार्रवाई पर हमेशा से बढ़ चढ़ करके बोलते आए हैं, चीयर करते आए हैं, लेकिन अभी तक इस पर कोई ट्वीट नहीं है। ये मामला मुसलमान से जुड़ा होता तो अभी तक वो इस पर लंबी चौड़ा ट्वीट कर चुके होते और बहुत कुछ कह चुके होते। इसके अलावा पत्रकार पुनीत कुमार सिंह लिखते हैं कि इसी बुलडोजर का समर्थन करने वाले लोग आज इसका विरोध कर रहे हैं। उस वक्त विरोध करते तो आज कानपुर में मां और बेटी की जान बच जाती। साथ ही साथ अपडेट शेयर कर दें आपके साथ जुड़ी हुई है मध्य प्रदेश से, जी आपकी स्क्रीन पर बताया जा रहा है मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम का मामला, जहां चर्च के अंदर आग लगा दी गई और ऑयल पेंट से दीवार पर राम लिख दिया गया। शुरुआती वक्त में यह बताया जाना कि अज्ञात लोगों ने इस काम को किया, उसके बाद पुलिस की कार्रवाई हुई और अभी की जो रिपोर्ट है आपकी स्क्रीन पर, पुलिस ने तीन लोगों की गिरफ्तारी करी है जिनमें अवनीश पांडे, शिव और मास्टरमाइंड आकाश तिवारी है। बड़ी बात यह है कि पुलिस ने उनको झांसी से गिरफ्तार किया है और इस काम को ये कई दिनों से और कई वक्त से कर रहे हैं और इनका ये काम है कि ये चर्च, दरगाह और मज़ार की लोकेशंस प्राप्त करते हैं। जी हाँ, होता मामला ऐसा है कि आकाश तिवारी जो है वो पैसों के लिए इंफॉर्मेशन देता है कि चर्च कहाँ कहाँ है, दरगाह कहाँ कहाँ है, मज़ार कहाँ कहाँ है, और फिर उसको आग लगाने का, तोड़ने का काम बाकी टीममेट्स करते हैं। तो एक बड़ा खुलासा जो है वो पुलिस की तरफ से किया गया है और तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। सोशल मीडिया की वायरल खबरों में आज के लिए इतना ही। अपनी राय सुझाव कमेंट में जरूर बताएं। मिलूंगा आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।